दो साल से ऊपर का टाइम निकल चुका है। तो मैं ये सोच से सोचते कि भैया तुम्हें फैट लूज करना है, तुम्हें मसल्स ग्रो करनी है, तुम्हें एक बेहतरीन फिट बॉडी बनानी है, बॉडी बिल्डिंग करनी है। याद करो अपना वो एक दिन जिस दिन तुम बहुत ज्यादा मोटिवेट होकर के और ये प्रॉमिस करके सोए थे तुम की सुबह उठूंगा और दो किलोमीटर रनिंग करने के बाद पुशअप मानूंगा, स्प्रिंट मानूंगा, अच्छी डाइट लूंगा, सब कुछ करूंगा। तुमने अपने लिए अच्छी क्वालिटी वाले शूज खरीदे, हाथों में पहनने के लिए जिम ग्लव्स खरीदे, अच्छे वाले प्रीमियम जिम जाने के लिए बैग खरीदा, स्पोर्ट्स वाटर बॉटल खरीदी स्टाइलिश वाली, ये कोई देखे तो लगे हायर कितना बड़ा एथलीट है। प्रोटीन भी ऑर्डर कर दिया भैया ऑनलाइन, अपने लिए टी शर्ट शॉर्ट्स लोअर फोर्टीन चाहिए होती है ना दिखने में, जो एक जिम वाला बंदा पहनता है वो सब की सब खरीद डाली। तुम्हारा वो जोश पांच छह दिन तक मेंटेन रहा। तुमने पूरे जोश के साथ Workout शुरू किया, अपने आप को इतना मोटिवेटेड कर लिया कि तुम्हें अपने अंदर एक अलग ही लेवल का कॉन्फिडेंस नजर आने लग। भाई I am everything. आप दुनिया के सामने पूरे कॉन्फिडेंस से पहचाने लगे और ये दिखाने लगे कि आप बहुत बड़े fitness enthusiast based physical efforts for one week on two week, और फिर तुम्हारे Workout में क्वालिटी कम होने लगे। उसके बाद तुमने अपना पहला ब्रेक मारा, ये सोचकर कि यार रेस्ट भी तो जरूरी है बॉडी को। बिल्कुल सही बात है, फिजिकल रेस्ट भी उतना ही जरूरी है जितना ज्यादा जरूरी Workout होता है फिटनेस गोल्स को अचीव करने के लिए। और इसके बाद तुम एक के बाद एक करके बहुत सारे ब्रेक्स मारने लगे, ब्रेक पे ब्रेक पे ब्रेक, और इसके बाद तुम्हारी कंटिन्यूटी कभी भी मेंटेन नहीं रह पाई। उस दिन से लेकर के आज तक तुम्हारे उन जिम के ग्लव्स को धूल खा चुकी है। तुम्हारे उन शूज के बाद ना जाने और कितने फैंसी शूज आए और चले गए। जब मन किया तुमने वो प्रोटीन का एक स्कूप डाल के पी लिया और अपने आप को ये यकीन दिलाया कि आप बिना Workout किए भी अच्छी डाइट लेकर के अपने फिटनेस के गोल्स को अचीव कर सकते हो। हाँ भाई, बिल्कुल कर सकते हो, बट उस प्रॉमिस का क्या जो आपने अपने खुद के साथ किया था कि मुझे ऋतिक रोशन जैसी बॉडी बनानी है, मुझे टाइगर श्रॉफ जैसी फिटनेस अचीव करनी है, मुझे द्रोक जैसी मसल्स ग्रो करनी है। उन धोखों का क्या जो तुम्हारे साथ हुए हैं? उन कमेंट्स का क्या जिनमें ये दुनिया तुम्हें बोलती थी कि यार आजकल कैसे ऐसे मुरझाए हुए से लगते हो? आज आपको सब बातें छोड़ करके एक बात पर फोकस करना होगा कि अगर आपके लिए आपका वो फिटनेस कॉल इतना जरूरी नहीं था तो फिर आपने उसको बनाया ही क्यों? आपको इन दोनों बातों में से एक बात को चूज करनी पड़ेगी कि आपको एक बेहतरीन स्टील बॉडी बनानी है या फिर अपने आप को ऐसा कमजोर सा मुरझाया हुआ सा दिखाना है।
जिसको दुनिया दबाना चाहेगी, कुचलना चाहेगी। Life is all about the decisions you make and those decisions come from your choice. Choice is come from needs, और आपके नीड्स को आपसे बेहतर कोई नहीं समझ सकता, कोई नहीं जान सकता। Not even your parents, not even your brothers, sisters, friends, not when, not even you are a closed person in the world. अपने आप को पूरी तरह से जानने का अधिकार केवल आपका है। आप इतना गिर गए हो कि ये अधिकार भी खो चुके हो। ये आप क्या बनना चाहते हो? पंद्रह किलो वेट लूज करना डिफिकल्ट नहीं है। लोगों ने हंड्रेड एम किलो तक वेट कम किया है। बीस किलो वेट करना मुश्किल नहीं है। लोगों ने इससे ज्यादा भी वेट गेन किया है। मसल्स गेन करना भी मुश्किल नहीं है। ऐसे ऐसे लेवल से ऊपर उठ करके hardwork किया है, ना कि दुनिया उनको आज भी फिटनेस वर्ल्ड का गुरु मानती है। मैं आपको कोई Workout करना नहीं सिखा रहा हूं। उसके लिए यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियो हैं जो आप जा करके देख सकते हो। बहुत सारे एक्सपर्ट्स के वीडियो हैं जो आपको डाइट लेना सिखाएंगे। मैं आपके अंदर केवल वो चिंगारी जलाने की कोशिश कर रहा हूं जिसकी वजह से आप ये सब कर पाओ। हर किसी को हक होता है कि वो भी लाइफ में कम से कम एक बार तो अपना dream फिजिक्स करके दिखाए। अगर आपको सिक्स पैक हमेशा से अट्रैक्ट करते हैं तो आपका भी हक बनता है कि लाइफ में कम से कम एक बार तो खुद भी सिक्स पैक फिटनेस अचीव कर पाओ और खुद के आलस को, खुद की मुश्किलों को, खुद की कमियों को, कमजोरियों को दूर करके अपने आप को ताकतवर बनाओ। मैंने लोगों को देखा है कि यूट्यूब पर कोई वीडियो देखेंगे या किसी फिटनेस स्टार का वीडियो देखेंगे और पूरे जोश के साथ आकर गए अपना Workout शुरू कर देंगे। ये बहुत ही अच्छी बात है, बट इससे भी ज्यादा अच्छी और जरूरी बात क्या है, वो ये है कि इस काम को कंटिन्यू रखना, hardwork को सस्टेन करना। हर कोई डब्ल्यू डब्ल्यू ई फाइटर नहीं बन सकता और ना ही जरूरी है कि उसका ये मकसद हो ऐसा बनना है। बट कहते हैं कि आपका शरीर ही आपका पहला मंदिर है, आपका शरीर ही आपका पहला साथी है और आपका शरीर ही आपका पहला सुख है। पहला सुख निरोगी काया, बाकी सब हुमाया। अगर आप फिजिकली स्ट्रांग रहोगे ना तो आपकी मेंटल स्ट्रेंथ भी बेटर होगी। आप लाइफ के हर फील्ड में दूसरों को आउट परफॉर्म कर दोगे। दुनिया में आप पैसा किसी और से ले सकते हो, खाना आपको कोई और बना करके दे सकता है, लेकिन फिटनेस ऐसी चीज है ना जो आपको खुद बनानी पड़ेगी। अगर आपको Weight Loss करना है या मसल गेन करना है तो ये काम आपको खुद को करना पड़ेगा। कोई आपके लिए नहीं कर सकता, आपका कोच भी नहीं कर सकता होगा, फिटनेस गाइड भी नहीं कर सकता। Nobody else under than you can do it for you. आपको खुद को अपने लिए करना होगा ये सब। There is no alternative. सुबह चार बजे उठना है तो आपको ही उठना पड़ेगा। उसके बाद पांच किलोमीटर रनिंग करनी है ना तो वो आपको ही करनी पड़ेगी। वीक में अगर पांच बार जिम जाना है तो वो आपको ही जाना है, आपको ही पसीना बहाना है।
आपको ही अपने हाथ पर तोड़ने एक अच्छी डाइट लेनी है तो आपको ही लेनी पड़ेगी। एक अच्छी रिकवरी स्लिप लेनी है तो वो भी आपको ही को रिकवर करना है, तो वो दिन दूर नहीं है जब आप इससे बाहर निकल जाओ। सुबह पांच बजे का कार्डियो आपको हर एक हेल्थ स्ट्रगल से लड़ने की ताकत देगा, आपको हर चुनौती का मुंह तोड़ जवाब देने की हिम्मत देगा। पावरफुल स्क्वाट्स आपके घुटनों में वो ताकत भरेंगे ना जिससे आप मुश्किल से मुश्किल वक्त में भी खड़े रह पाओगे। इस ताकत को फील करो। योगा और मेडिटेशन आपकी मेंटल स्ट्रेंथ तब तक भी बनाए रखेंगे जब आपको लगेगा कि भाई वक्त बहुत मुश्किल चल रहा है। एक अच्छी डाइट आपको मेडिसिन खाने से रोकेगी और एक अच्छी स्लीप आपके हर फिजिकल, मेंटल और इमोशनल साइकिल को सपोर्ट करेगी। जो दर्द आज आप फेस करोगे ना, वही आपके आने वाले टाइम में आपकी ताकत बनेगी। अपने दर्द को महसूस करो और अपने आप को उस परिस्थिति में डालो जहां पर आप अपने दर्द से जीतने के काबिल बन सको। बहाने मारने से कोई कैलोरीज बर्न नहीं होती, बल्कि पुश अप मारने से कैलोरीज बर्न होती है। Workout करने से कैलोरीज बर्न होती है। दुनिया में कोई भी दर्द परमानेंट नहीं है। धीरे धीरे उस दर्द की जगह कोई और ले लेता है, लेकिन अगर उस दर्द से लड़ करके अपने आप को स्ट्रांग बनाने की कोशिश नहीं करोगे, वो दर्द हमेशा के लिए आपके पास रह जाएगा और आपको कमजोर बनाकर छोड़ेगा। अगर आप लड़ना छोड़ दोगे ना, तो फिर दर्द हमेशा के लिए आपके पास रहेगा। दर्द से भी बड़ा दर्द होता है, दर्द से नहीं लड़ने का दर्द हो।